स्वागत है आपका India Ki Baat में। एक अरसे बाद हम आपसे मुलाकात कर रहे हैं। मेरे साथ है भाषा और Urmilesh, और आज तीन टॉपिक्स कौन से हैं आपके सामने। पहला विषय, क्या विपक्ष मुक्त भारत चाहती है भारतीय जनता पार्टी? दूसरा विषय, APPLE फोन की चेतावनी, मोदी सरकार क्या विपक्ष का फोन सुन रही है अब की बार जासूसी सरकार? और मुद्दा नंबर 3, केरल में serial blast होते हैं और भाजपा के मंत्री, उनका प्रचार तंत्र झूठ बोलते हैं केरल के बारे में, गलत बयानी करते हैं। मकसद क्या है? तो ये तीन मुद्दे आपके सामने हैं। सबसे पहला मुद्दा जो हम उठा रहे हैं कि क्या विपक्ष मुक्त भाजपा चाहती है भारत, और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? ManishSisodiya क्या बेल का मामला आता है दोस्तों। आपको याद होगा कि अदालत ने जिरह के दौरान यह तक कह दिया था कि जो केस है ईडी का वो 2 मिनट नहीं टिकेगा, मगर फिर भी फैसला क्या आता है सब जानते हैं। Arvind Kejriwal पर दबिश डालने की भी कोशिश की जा रही है। सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स पर भी सुप्रीम कोर्ट सख्त है, मगर फैसला क्या आएगा? और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि विपक्ष के नेताओं, चाहे तेजस्वी, Rahul Gandhi, सब पर दबिश डाली जा रही है। भाजपा चाहती क्या है और क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करते हैं भाषा के साथ।
Abhisar, एक बात साफ दिखाई दे रही है कि सिर्फ भाजपा ही नहीं, भाजपा के संग संग जो पूरा तंत्र है वह एक तरह से विपक्ष के खिलाफ लामबंद दिखाई दे रहा है। एक मामला हो, दूसरा मामला हो, कड़ी उठा के देखिए, पूरे देश में हाल यही है। और ऐसा लगता है कि इन 5 विधानसभा के जो चुनाव होने वाले हैं वह तो हैं ही, 2024 में कितने विपक्षी नेता बाहर होंगे, कितने ईडी और बाकी जांच एजेंसियों के शिकंजे से बाहर होंगे, यह बताना बहुत मुश्किल है। लोकतंत्र में विपक्षहीन लोकतंत्र अगर भारत का हो गया तो इससे बुरी परिघटना हमारे और आपके लिए कुछ और नहीं हो सकती। Abhisar, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि एक तरफ तो भारत में जिस तरह से मोदी सरकार की एजेंसीज काम कर रही है, मगर दूसरी तरफ अदालतों का भी किरदार है। ManishSisodiya का मामला ही देखिए, अदालतों ने यह तक कहा कि भ्रष्टाचार के या घूस देने के कोई प्रमाण नहीं है, मगर फिर भी उन्हें बेल नहीं मिलती। तो एक तरह से कहा जा सकता है कि आज की तारीख में अदालतों से देश की जनता की उम्मीदें बढ़ गई हैं, मगर क्या वो उम्मीदों पर खरी उतर रही हैं? Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मुझे याद है कि जब भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी की अगुवाई वाली BJP जब सत्ता में आई थी तो एक नारा बहुत गूंजा था तेज, Congress मुक्त भारत। लेकिन 2019 के बाद ऐसा लगता है और खासकर 2022 के बाद कि विपक्ष मुक्त भारत की पूरी की पूरी परिकल्पना को अमली जामा पहनाने में ये पार्टी और ये सरकार जुट गई है। जिस तरह से तमाम विपक्षी दलों को तहस नहस किया जा रहा है, उसका एकमात्र संकेत यही है, विपक्ष मुक्त भारत तो लोकतंत्र कहाँ बचेगा। लोकतंत्र का मतलब ही है विपक्ष का होना।
भाषा मैं नहीं भूला हूं, जब अभिषेक मनु सिंघवी तमाम राजनीतिक दलों के नुमाइंदे बनकर सुप्रीम कोर्ट गए थे तो उस वक्त chief justice of India DY Chandrachud ने यह कहा था कि भाई देखिए, हम एजेंसीज की कार्रवाई को लेकर एक बड़ा फैसला नहीं कर सकते, आप इंडिविजुअल केसेस लेकर आइए। अब इंडिविजुअल केसेस आया ManishSisodiya का, अदालत कह रही है 2 करोड़ 20 लाख का कोई प्रमाण नहीं है, ये तक कहा एजेंसी का आपका 2 मिनट केस नहीं टिकेगा, मगर फिर उसके बाद ये फैसला आ जाता है तो आप सोचने लगते हैं कि ये क्या हो रहा है।
और देखिए कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स, तो यानी वो बॉन्ड्स जिनके बारे में पूरे देश में एक बड़े पैमाने पर यह पता है कि यह पैसा किसको जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी के पास 98% इलेक्टोरल बॉन्ड्स का पूरा का पूरा प्रवाह दिखाई दे रहा है। तो इससे एक चीज ये लग रही है अभिसार कि सिर्फ भाजपा नहीं, अगर आप देखिए उठा के कि जो पूरा तंत्र है, जहां से विपक्ष को या यूं कहिए कि लोकतंत्र में विश्वास रखने वाले लोगों को थोड़ी राहत मिल सकती थी, वहां से राहत नहीं मिल रही है। और एक ही ढंग का शासन हो रहा है, एक ही ढंग से आपको लग रहा है कि ऑब्जर्वेशंस, हम पहले भी बात कर चुके हैं कि ऑब्जर्वेशंस बहुत अच्छे होते हैं, फैसले में उस तरह की राहत नहीं होती है। लेकिन उससे भी बड़ी बात, 5 विधानसभा में जो चुनाव हो रहे हैं, ठीक उसी दौरान आप देखिए कि राजस्थान में दबिश होती है, अशोक गहलोत के बेटे के यहाँ दबिश होती है, ये हमने इससे पहले तमिलनाडु में भी देखा है।
बिल्कुल।
तो यानी जब चुनावी प्रक्रिया चल रही है उस समय भी विपक्ष को नहीं छोड़ा जाता।
हम्म हम्म
आप उठा के देखिए दिल्ली में जो सरकार है, जो चुनी हुई सरकार है, हम सब ने जो चुनी है सरकार, वो पूरी तरह से इस समय एक बंधुआ जैसी है।
हम्म
अधिकारी लोग मीटिंग बुलाते हैं, अधिकारी मीटिंग्स में नहीं जाते हैं जब मंत्री मीटिंग्स बुलाते हैं।
हम्म
पश्चिम बंगाल उठा के देख लीजिए, एक के बाद एक आप उठा के देखिए बिहार, बिहार में हाल बहुत बुरा है। यानी इससे सिर्फ विपक्ष नहीं, मैं अभी होकर आई राजस्थान, राजस्थान में वहां पे मतदाता बोल रहे हैं कि सरकार दोनों जगह एक होगी तभी चलने देंगे, नहीं तो मोदी जी काम ही नहीं करने देंगे।
हम्म हम्म
मैंने पिछली 2 बार से Congress के लिए वोट दिया, इस बार मैं जा रहा हूं वोट देने BJP को।
मैं यहां पर Urmilesh जी, मैं विपक्ष के रवैये की बात करना चाहता हूं, क्योंकि देखिए निशाने पर केजरीवाल हैं, उनके लगभग सरकार के सारे मंत्री जो है वो जेल में हैं, बड़े बड़े नेता जेल में हैं। अब अगला जो नंबर है वो केजरीवाल का हो सकता है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, राहुल बहुत उग्र होकर लगातार बोलते हैं और उन्होंने बहुत ही दिलचस्प बात अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजा की जान तोते में होने की बात कही होगी। आपने उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस सुना होगा। आपको क्या लगता है कि ऐसी बयानबाजी से वो अपनी मैसेजिंग जनता तक पहुंचा पाएंगे कि किस तरह से बिजनेस हाउसेस जो कि फ्रेंडली हैं गवर्नमेंट के प्रति, प्लस एजेंसीज, इन दोनों का इस्तेमाल करके राजा की ताकत बढ़ती है और विपक्ष निशाने पर आता है?
Abhisar देखिए, Rahul Gandhi सैद्धांतिक और वैचारिक रूप से जो बोल रहे हैं, मुझे नहीं याद है कि भारत की जो Congress पार्टी है, भारतीय राष्ट्रीय Congress, उसमें दादा भाई नौरोजी, महात्मा गांधी सरीखे जो नेता हैं, उस दौर में जिस तरह का सच साफ साफ रखते थे, अपनी कमियों को भी साफ साफ रखते थे, तो वैसा बीच के दौर में कोई ऐसा नेता सामने नहीं आया था। मैं स्वयं Rahul Gandhi का आलोचक रहा हूं और कई मुद्दों पर उनकी आलोचना करता रहा हूं, लेकिन आज के दौर में मुझे वो इस देश के सबसे साफ ढंग से बोलने वाले नेता के तौर पे उभरते नजर आ रहे हैं।
हम्म
पहली बात, ये जो संकट है, जो उनकी वैचारिकी है, उस पर तो कोई सवाल ही नहीं उठाया जा सकता।
हम्म
रिलेटिवली सबसे बेहतर वैचारिकी एक विपक्ष के नेता के तौर पे वो पेश कर रहे हैं अपनी, सबसे बेहतर।
हम्म हम्म
सबसे बड़ी प्रॉब्लम और चुनौती उनके सामने क्या है? उनके पास बेहतर संगठन नहीं है, उनके पास बेहतर टीम नहीं है, और इसकी वजह से जनता के बीच में और उनके बीच में जो गैप है, RSS के पास क्या है? मोदी जैसा नेता है, अमित शाह जैसा एक कार्यकारी व्यक्ति है, एग्जीक्यूट करने वाला व्यक्ति है और असंख्य कार्यकर्ता है। वो जो चाहते हैं, जो सोचते हैं, उसको एग्जीक्यूट करा लेते हैं, गलत हो या सही हो, जनता तक ले जाते हैं। Congress के पास एक शानदार नेता है, मैं दादा भाई नौरोजी और महात्मा गांधी के दौर से तुलना कर रहा हूं, इस तरह का नेता, उस स्टेचर का, लेकिन पार्टी उनके पास नहीं है, कार्डर सिस्टम नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन नहीं है।
ठीक है।
तो जनता के बीच में दालान में जाकर लोगों के चौराहे पर, चबूतरे पर और चौक पर जो बातें होती हैं, चाय की दुकानों पर, गांव कस्बों में जो बातें होती हैं, वहां Congress नहीं मौजूद है। तो मुझे लगता है कि मैं हिंदी प्रांतों के बारे में बात कर रहा हूं, जहां सबसे अधिक चुनौती है विपक्ष के सामने।
हम्म जी।
तो मुझे लगता है कि अगर इसको विन ओवर कर लेते हैं, इस चुनौती का को वो अगर ख़त्म को एड्रेस कर लेते हैं Rahul Gandhi, तो बहुत बड़ी शक्ति के रूप में वो उभर सकती है पार्टी।
भाषा, आपको लगता है कि Rahul Gandhi की इस वक्त दिक्कत यह है या विपक्ष के नेताओं की दिक्कत यह है, जिसकी शिकायत राहुल भी अक्सर अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में करते हैं कि भाई कहने का जो जरिया है, प्रचार उनके पक्ष में नहीं है, प्रचार तंत्र उनके खिलाफ है, मीडिया उनके खिलाफ है, वो मीडिया जो पारंपरिक तौर पर हमेशा से विपक्ष के पक्षधर रहा है, मगर यहां पर वो प्रचार तंत्र उनके पक्ष तो बहुत दूर की बात है, उनके खिलाफ है।
जी साथ रहा है। जी। और लेकिन देखिए इसके साथ साथ मुझे लगता है जो दूसरी एक दिक्कत है कि Rahul Gandhi जिस पिच पे बात कर रहे हैं, है ना, उससे दो फायदे हुए हैं Abhisar जरूर। अगर आप जमीन पे जाइए तो लोगों से जैसे ही आप बोलिए कि ये सरकार, और खुद ही वो बोलना शुरू करते हैं कि नहीं अंबानी जी को बहुत फायदा हो रहा है, अडानी जी को, मतलब ये दो नाम नीचे तक पहुंचे हुए हैं जो पहले कभी नहीं थे।
पहुंच गए हैं। यानी कि आपको लगता है कि राहुल जो बार बार अडानी का नाम लेते हैं और जो एक आलोचना भी होती है कि भाई ये हो सकता है कि चार्टरिंग क्लासेस के लिए नाम हो सकता है।
हर समय क्यों बोल रहे हो? हाँ, नहीं नहीं नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि इसने एक ये फायदा किया, क्योंकि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि किसान आंदोलन ने भी इन दो नामों को नीचे तक पहुंचाया था। सबसे पहले एक आंदोलन के तौर पे अगर आप देखिए तो किसान आंदोलन ने मुद्दे उठाए थे। दूसरी बात जो मैं आपसे कहना चाह रही हूँ कि राहुल अकेले बोल रहे हैं, मुझे लगता है कि जो विपक्ष के नेता हैं उनको भी उसी तर्ज पर लगातार बोलना और अपने तंत्र को उस पर एक्टिव करना, ये शायद अगर वो कर ले जाते हैं, और ये 5 विधानसभा जो चुनाव होने वाले हैं ये इस बात का टेस्ट केस होंगे। मैंने तेलंगाना में उनकी मीटिंग देखी है, तेलंगाना तक में जब वो बात कर रहे हैं वो संप्रेषित हो रहा है, मतलब यहाँ तक कि हिंदी में जब वो बोल रहे हैं और वो नीचे जा रहा है तो तभी से लोग बात करना शुरू कर रहे हैं। जरूरी ये है जो Urmilesh जी कह रहे हैं, उनको ये सोचना कि यह संदेश नीचे तक कैसे जाए, और चेंज की जो परिघटना है उसमें Congress खुद जो अपनी दुश्मन बन जाती है, Congress नेताओं की जो आपसी सरफुटव्वल है उसे कैसे कंट्रोल करें।
ठीक है। जो हम मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में देखते हैं, मैं देखिए संदेश तो चले एक अलग बात है, मगर एक जो सबसे बड़ी चुनौती जिस पे हम ये मुद्दा जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं कि विपक्ष जो है किस तरह से निशाने पर है। मैं आपको एक और मिसाल देता हूं। MahuaMoitra एथिक्स समिति उन्हें समन भेजती है, न सिर्फ समन भेजती है, उसे सार्वजनिक कर देती है। मगर दूसरी तरफ रमेश बिधूड़ी, जिन्होंने एक दूसरे सांसद के बारे में क्या अपशब्द कहे थे, उनके लिए कोई चर्चा नहीं। देश की जनता देख रही है कि एक तरफ MahuaMoitra को तो आपने जो है एथिक्स समिति के सामने बुला लिया, मगर दूसरी तरफ रमेश बिधूड़ी से पूछ भी नहीं है।
और वो टोंक में प्रचार कर रहे हैं लगातार, पूरा राजस्थान के गुजर इलाके में और जाट इलाके में प्रचार कर रहे हैं।
हाँ, और प्रचार कर रहे हैं। हाँ, तो ये कितना कितना फर्क देखिए किस तरह से टारगेट पे है विपक्ष।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जैसी जो पार्टियां होती हैं जो सीधे निरंकुशता और तानाशाही को रिप्रेजेंट करती हैं, उनकी विशेषता यही होती है कि वो जब कभी विधान और कानून की बात करती हैं तो अपने विरोधियों पर वार करती हैं और अपने जो कुकर्म हैं और अपने जो संविधान विरोधी जो हरकतें और जो कार्रवाइयां हैं उनको बिल्कुल जायज़ ठहराती हैं। जर्मनी में हमने क्या देखा था, इटली में हमने क्या देखा था, आप पूरे इतिहास को उठाकर देख लीजिए। और उसके बाद भी केवल जर्मनी और इटली की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, बाद के दिनों में भी जहाँ जहाँ ऑटोक्रेसी इमर्ज की है, आज भी है दुनिया के अनेक देशों में, तो वहाँ यही होता है कि राजा की जो पार्टी है उसमें सब कुछ पवित्र होता है। जैसे आप उदाहरण देख लीजिए, ईडी फीडी जो भी नाम ले लेते हैं आप ना, आप इसमें कोई सत्ताधारी पार्टी का तो जाता नहीं है, अरे भाई, सारे कुकर्म, सारे भ्रष्टाचारी क्या विपक्ष में ही हैं?
बिल्कुल। हम्म
सत्ता, जिसके पास सत्ता होती है, हम लोग बचपन से सुनते आए हैं कि भाई जो सत्ता वाला होता है वो गड़बड़ ज़्यादा करता है, विपक्ष वाले को गड़बड़ करने का तो मौका ही कम मिलता है।
हम्म हम्म
लेकिन विपक्ष को ही इस देश में सबसे बड़ा जो एक तरह से सबसे प्रेतात्मा के तौर पे पेश किया जा रहा है कि सारी डेमोक्रेसी, सारा जो डेवलपमेंट है, सारी जो देश की आन बान शान है, वो इस विपक्ष के कारण खत्म
हम्म हम्म बिल्कुल।
और देखिए
की जा रही है।
देखिए यहां
इसमें अभिसार एक
That is the problem.
पर
चीज मैं कहना चाहूंगी कि इस पूरे प्रचार तंत्र में जो कॉर्पोरेट मीडिया है, जो Godi Media है, वो जो भूमिका निभा रहा है, आप देखिए वही एजेंडा सेट करता है। MahuaMoitra पर जैसे होता है 24 घंटे सिर्फ और सिर्फ वही डिस्कस होता रहता है और वही फोटोज और वही सारी चीजें चर्चा रहती है, ताकि नीचे तक अवधारणा ये जाए कि विपक्ष का नेता है ये, अडानी और अंबानी पर सवाल, और ये पैसे लेकर बात कर रहे थे।
हम्म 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 ठीक है, ठीक है, हाँ।
इससे एक
एक बहुत छोटी चीज जो आपने नहीं पूछी लेकिन मैं आज कहना चाहता हूं कि Godi Media को जब हम लोग या टीवी पुरम को जो हम लोग कोसते हैं, और सही कोसते हैं क्योंकि वो जनता के खिलाफ खड़ा है आज, तो हम लोग समझ लेते हैं कई बार, और हमारी बातें सुनकर जनता भी समझ लेती होगी कि ये जितने लोग टीवी पुरम में काम करते हैं या Godi Media में, सारे के सारे लोग गड़बड़ हैं, सब सरकार के गुलाम हैं।
हम्म हम्म
लेकिन हाल की परिघटना से मैं इस विचार को त्याग चुका हूं। मैं जानता हूं कि एक इस देश का जो सबसे हिंदुत्ववादी अखबार है, उसके न्यूज रूम में उस तारीख को जिस दिन छापा पड़ा था तमाम पत्रकारों पर देश के दिल्ली में, उस दिन उस न्यूज रूम में लोगों ने ये तक कहा कि इन पत्रकारों पर क्या मतलब है भाई, ये क्या मतलब है।
हम्म हम्म
हमें कई लोगों ने मिलकर कहा, कई लोग अभी भी मिलते हैं तो कहते हैं कि सर हम लोग आपके साथ हैं लेकिन हम लोग कुछ कह नहीं सकते, नौकरी का सवाल है, पापी पापी पेट का सवाल है।
ठीक है, ठीक है, कुछ कह नहीं सकते। मैं ये दरअसल संगोल युग का अमृतकाल चल रहा है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं। सरदार पटेल को याद किया जा रहा है। देखिए डीडी न्यूज का आप ये देखिए, अब इसमें कहा गया tribute to the iron man of India. Tribute दिया जा रहा है सरदार पटेल को, और तस्वीर किसकी है?
मोदी जी की
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। यहां पटेल कहीं नहीं दिखाई दे रहे हैं। यही तो हकीकत है और इसी से जुड़ती है वो तमाम चीजें जिसकी चर्चा हम यहां कर रहे हैं।
जी, क्योंकि देखिए एक बात बहुत साफ है, क्योंकि पटेल जी के नाम पर यहाँ पर भव्य दिव्य आयोजन देश की राजधानी में हुआ, मेरी माटी मेरा देश करके, जिसमें हजारों की तादाद में उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को बुलाया और सिर्फ और सिर्फ सुबह से लेकर शाम तक पूरी दिल्ली में सिर्फ अगर किसी का चेहरा था तो आदरणीय माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का था।
हम्म
तो मुझे लगता है ये जो एक पूरी की पूरी योजना है कि आपको सिर्फ एक चेहरा, एक पार्टी, एक देश, श्रेष्ठ देश वाला जो पूरा मैसेज है, उसमें विपक्ष गायब है और विपक्ष को आपने बना दिया है कि ये भ्रष्टाचारी
ठीक है, ठीक है, चलिए,
और ये तो बताया ही नहीं गया कि
हैं, ये
ठीक है,
पटेल वो व्यक्ति हैं जो RSS को बैन किए थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
और वो व्यक्ति हैं जो Congress के थे।
चलिए, मेरे पास अभी इस मुद्दे पर इतना ही वक्त है। अब हम रुख करेंगे अपने दूसरे बड़े मुद्दे का। इस हफ्ते एक और बड़ी खबर सामने उभर कर आई जब APPLE ने विपक्ष के कई नेता, जिसमें Rahul Gandhi के सहयोगी हों, MahuaMoitra हों, प्रियंका चतुर्वेदी हों, शशि थरूर हों, पवन खेरा हो, सुप्रिया श्रीनेत हो, इन्हें APPLE की तरफ से एक नोटिस आया कि सरकार समर्थित एजेंसीज उन्हें हैक करने की कोशिश कर रही थी। अभी तो पेगासस का बवाल खत्म भी नहीं हुआ और अब यह मामला सामने उभर कर आ जाता है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे हम Urmilesh से।
देखिए, जहां तक APPLE का सवाल है, ये जो घटना है ये भारत में भले ही इस तरह की पहली घटना है, लेकिन ऐसी अनेक घटनाएं हमने देखी हैं। पेगासस का 2021 में विस्फोट जो हुआ, पर्दाफाश जो हुआ, इसके पहले भी कई ऐसे मामलों में कंप्लेन किए गए हैं, लोगों ने बाकायदा लिखित कंप्लेन तक किए हैं, लेकिन कभी कोई सुनवाई नहीं। मुझे लगता है कि इस घटना के बाद सरकार सकते में आ गई है। अब कोशिश ये हो रही है कि किसी तरह भारत में एक विराट विशाल मार्केट APPLE का है, इसको दबाव के रूप में इस्तेमाल किया जाए और किसी तरह से कंपनी को अपनी बात से झुकाने या बदलने या उसको थोड़ा सा घुमाने के लिए मजबूर कर दिया जाए।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, BJP ने और मोदी जी के शासनकाल ने इस देश में सबके ऊपर एक निगरानी तंत्र, 24 घंटे एक ऐसा तंत्र जो हर चीज, हर आवाज सुनना चाहता है हर नागरिक की, और खास तौर से उन नेताओं की जो उनको चैलेंज करते हैं। इसका दूसरा प्रमाण है पेगासस इससे पहले था, और यह जो है इसको भी जिस तरह से उन्होंने टर्न किया और खुद Rahul Gandhi और विपक्षी नेताओं के खिलाफ बोलने लग गए कि वे किन हाथों पे खेल रहे हैं, उससे ही बात साफ है कि वह झूठ तंत्र में निगरानी को एक नया शासन, नया रूल बना रहे हैं, रूल ऑफ the law बना रहे हैं कि सरकार हर एक की बात सुन सकती है। यह खतरनाक है। Abhisar, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि एक तरफ तो स्नूपिंग और पेगासस का मामला हमारे सामने है ही, मगर सबसे शॉकिंग भारतीय जनता पार्टी दुष्प्रचार करती है। याद कीजिए पेगासस के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था कि सरकार जो है हमें सहयोग नहीं दे रही है जांच में। 29 फोन्स में से 5 फोन में मैलवेयर है, यह नहीं कहा था कि वो पेगासस है क्या नहीं है, मगर भाजपा उसे अपनी जीत बता रही थी। अभी भी यह गलत बयानी की गई कि 150 देशों ने को यह संदेश गए थे, जबकि 150 देशों को APPLE ने over a period of time पर यह संदेश दिए थे। यानी कि एक तरफ तो स्नूपिंग और दूसरी तरफ ये गलत बयानी। ये अपने आप में वाकई शॉकिंग है भाषा कि एक तरफ तो ये बात आती है, आप मंच पर खुलकर मुस्कुराकर पूरे आत्मविश्वास के साथ ये गलत बयानी या झूठ कहते हैं। Ashwini Vaishnaw आगे कहते हैं कि भाई APPLE ने तो 150 देशों को ये संदेश दिया है, जबकि ये है ही नहीं। 150 देशों की फहरिस्त एक लंबे अरसे से चली आ रही है।
नहीं, मैं तो दूसरी बात कह रही हूँ कि अश्विनी जी, अगर आपकी बात हम मान भी लें अभी तो देश की बात कीजिए आप कि ये देश के सामने जो आया है, उन लोगों ने तो एविडेंस दिए हैं सरकार को, बताया है कि भाई ये संदेश आया है।
हम्म
Rahul Gandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, MahuaMoitra बोलती हैं, सारे लोग अपने फोन दिखा रहे हैं आपको, आप फोन भी देखने को तैयार नहीं है।
हम्म
बाकी देशों की छोड़िए, आप विश्व गुरु बाद में बनिए, पहले देश के गुरु तो बन जाइए।
हम्म बिल्कुल।
तो झूठ के लिए भी जिस तरह का एक पूरा मंत्र और तंत्र चुटकियों में, जैसे इंस्टेंट कॉफी होती है ना, वैसे इनका इंस्टेंट झूठ है, तुरंत झूठ बनाएंगे और असली मुद्दा बिल्कुल गायब है Abhisar.
हम्म नहीं, मैं तो ये कहता हूं Urmilesh जी कि बता दो आप 2014 के बाद आप कौन से जासूसी उपकरण कर रहे हो, बी उसमें क्लैरिटी लाइए ना, पारदर्शिता लाइए। हिम्मत क्यों नहीं है मोदी सरकार को यह कहने में कि आप बताएं 2014 के बाद आपने कौन से इजराइल से जासूसी उपकरण लिए हैं?
देखिए, और आज तक अपनी सरकार ने कभी भी इस बात से इनकार नहीं किया है ऑन रिकॉर्ड कि उसने इसराइल से खरीदा नहीं है, कभी नहीं कहा।
हम्म
इसराइल ने भी कभी नहीं कहा है कि नहीं किसी ने खरीदा है।
हम्म
इसराइल तो ये हमेशा कहती रही है, वो कंपनी जो पेगासस तैयार करती है, कि हम इस नेशन स्टेट्स को ही देते हैं, किसी प्राइवेट एक्टर्स को हम बेचते नहीं हैं।
हम्म बिल्कुल,
उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कहा है, यानी वो केवल सरकारों को बेचते हैं। और अपनी सरकार ने ये कभी नहीं कहा कि उन्होंने नहीं खरीदा है, कभी नहीं कहा।
हाँ बिल्कुल।
उन्होंने जो कहा है कि नहीं हमने इसका इस्तेमाल नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया, लेकिन साफ साफ कभी कैटेगोरिकली नहीं कहा गया। और ये चूंकि मामला कोर्ट में लंबित है, इसलिए मैं समझता हूं कि इसमें बहुत सारी परतें इसकी खुलनी बाकी हैं और बहुत सारे
अदालतों को थोड़ा सक्रिय होना चाहिए था।
नहीं,
एग्जैक्टली।
अगर समिति ये कह रही है कि हमें सहयोग नहीं मिला, why isn't that कि ये अदालतें जो हैं वो सख्त होती हैं अपने तेवरों में।
सरकार ये क्यों नहीं उनसे पूछा जाता सरकार से कि क्या आपने इजराइल से 2014 से लेकर के 2021 के बीच में कोई ऐसा सॉफ्ट स्पाईवेयर खरीदा नहीं खरीदा, कोई ऐसा संयंत्र खरीदा नहीं खरीदा, इसको साफ साफ बोलिए।
हम्म हम्म बिल्कुल, हाँ।
और देखिए Abhisar, इसीलिए उनकी ये हिम्मत बनी।
हम्म
पेगासस पहले आया और इस समय आप देखिए कि खुलकर जो शब्द इस्तेमाल किया है APPLE ने वो बहुत गंभीर है, स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैकर्स, ठीक है ना, यानी वहां पे कोई भ्रम की भी स्थिति नहीं है।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
आप पहले पेगासस पे तो आप भ्रम पैदा कर रहे थे, यहां तो आप कोई भ्रम भी नहीं है। इसके बावजूद आपका यह मानना नहीं, और आप कहेंगे नहीं हम सिर्फ सच्चे हैं, हम जासूसी भी करा रहे हैं।
हम्म
और देखिए ट्रोल आर्मी जैसे उतरी है
नहीं, मगर यहां पता है भाषा, एक और बहुत सीरियस प्रॉब्लम है। मैं क्या देख रहा हूं, चाहे Ashwini Vaishnaw के तेवर हों, हर मुद्दे के लिए जॉर्ज सोरोस का जिक्र कर देंगे, Rahul Gandhi जब भी बात कहते हैं जॉर्ज सोरोस, जॉर्ज सोरोस, और फिर यह कहना कि नहीं साहब एक्सटर्नल एजेंसीज नहीं इंटरनल थ्रेट है भारत को, यह बहुत कराया जा रहा है।
जी।
मुझे एक रिफ्लेक्शन दिखाई देता है, इसराइल भी इसी तरह से बार बार इंटरनल थ्रेट की बात करता था और फिर क्या हुआ हम सब जानते हैं। ये जो जरूरत से ज्यादा focus so called इंटरनल डिसेंट को लेकर है सरकार का, ये हाँ इकोसिस्टम जॉर्ज सोरोस, मैं कहता हूं कहीं हम एक्सटर्नल थ्रेट्स को इग्नोर तो नहीं कर रहे हैं इस चक्कर में।
जिसको इकोसिस्टम बात करते हैं, मेरा तो कहना है नहीं नहीं, और एक्सटर्नल थ्रेट्स को इग्नोर करते हुए आप खुद अपने देशवासियों को ही अपने दुश्मन के तौर पर देख रहे हैं।
वही है, वही सोच है।
सबसे खतरनाक ये बात है कि अरे जो व्यक्ति देश का है, देश का नेता है, आप सारे नेताओं को देखने लग जाते हैं कि सबके विदेशी लिंक हैं, और आप खुद तमाम विदेशों में जाते हैं, तमाम जगह कॉन्ट्रैक्ट्स करते हैं, इजराइल के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, अडानी जी का एक पोर्ट वहां पर आता है।
हम्म
तो ये जो एक लिंक है कि जब आप अपने को तो बना रहे हैं कि वसुधैव कुटुंबकम है, कि विश्व एक पूरा गांव है, और आप ये मान रहे हैं कि विपक्ष के खिलाफ सबसे बड़ा नारा क्या है कि अरे Rahul Gandhi ने APPLE पे कैसे भरोसा कर लिया, MahuaMoitra ने APPLE पे कैसे भरोसा कर लिया, है ना?
हम्म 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 नहीं, और उनके बेटे एडिनबरा यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हैं, माननीय डिग्री दुबे जी बेटे <laughs> एडिनबरा में पढ़ाई करते हैं, और यही नहीं लंदन में नौकरी कर रहे हैं, और ये गरीबी वाली कृपया बात ना करें वो।
जी हाँ जी जी। तो मुझे लगता है ये एक जो भ्रम पैदा कर रहे हैं कि जैसे ही फंसती है सरकार, जैसे ध्यान दीजिए पेगासस पे जब फंसी तब भी यही ड्रामा था, और इस बार ये बहुत गंभीर मामला था क्योंकि APPLE अगर ये बोल रहा है, आपको संदेश दे रहा है, सरकार को जवाब देना चाहिए, लेकिन यहां पर देखिए जवाब कौन दे रहा है।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल। और अब हम रुख करेंगे तीसरे मुद्दे का, जो बहुत गंभीर मुद्दा है। आपको याद होगा केरल में सीरियल बम धमाके होते हैं, मगर तभी सरकार में मंत्री राजीव चंद्रशेखर आ जाते हैं, उसमें वो हमास का एंगल ढूंढने लगते हैं, पूरा प्रचार तंत्र मुसलमानों पर निशाना साधना शुरू कर देता है, जबकि 5-6 घंटे में स्पष्ट हो जाता है कि जिस समुदाय पर हमला हुआ था, जेहोवा विटनेस, उन्हीं से जुड़ा एक व्यक्ति था जिसका नाम था डोमिनिक मार्टिन। जी हां, मतीन नहीं, डोमिनिक मार्टिन। यानी कि उस मुद्दे पर भी झूठ बोलना और लोगों में बंटवारा पैदा करना। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगे Urmilesh.
देखिए, मैं समझता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की ये हमेशा से कोशिश है कि जिन प्रदेशों में उसकी कोई राजनीतिक स्थिति नहीं है, वजूद नहीं है, वहां येन केन प्रकारेण कैसे प्रवेश किया जाए, कैसे वहां पर अपनी राजनीति को इंजेक्ट किया जाए। यही कारण है कि केरल में उन्होंने तत्काल पहले से हमास का जैसे भूत एक, अरे भाई आपने ये किया वो किया, इसके आधार इसीलिए ऐसा हुआ है, लेकिन केरल की सच्चाई सामने आ गई और BJP फिर से एक बार उसका पर्दाफाश हो गया केरल की राजनीति में।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
Abhisar, एक बात बिल्कुल साफ है कि जिस तरह से केरल सरकार ने इसका जवाब दिया है, मंत्री के खिलाफ एफआईआर किया और एफआईआर में बहुत साफ साफ शब्दों में धाराएं लगाई हैं और कहा है कि यह मंत्री बहुत डेलिबरेटली हिंदू और मुसलमान के बीच तनाव पैदा करना चाह रहे थे। उससे एक एग्जाम्पल मिलता है कि इस तरह की नफरत का जवाब कैसे दिया जा सकता है, झूठ तंत्र का जवाब कैसे दिया जा सकता है। और मुझे लगता है केरल का जो स्टैंड है कि इसमें आप फिलिस्तीन और इजराइल नहीं कर सकते, यह इंटरनल मामला है, मोदी जी और उनके मंत्री जरूर सुने। Abhisar, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि आज की तारीख में भाजपा सरकार के मंत्रियों और दो रुपल्ली नफरती ट्रोल्स में कोई फर्क नहीं रह गया है। ये सरकार जो है गवर्नेंस के नाम पर उनके मंत्री जो बयानात देते हैं, ऐसा लगता है कि वो किसी सिनेमा हॉल में खड़े हैं और हमें ऐसे डायलॉग देने हैं जिसमें सीटियां और तालियां बजे। वही सोच रह गई है, देश जो है उसकी शांति, उसका अमन चैन जाए भाड़ में। मेरे ख्याल से केरल के मामले में ये केरल सिर्फ एक तजुर्बा था, क्योंकि चुनाव भी आने वाले हैं। आपको याद है किस तरह से Karnataka के मुद्दे को, Hijab के मुद्दे को ज्वलंत किया गया था जब उत्तर प्रदेश के चुनाव चल रहे थे।
जी।
इन्हें फिर मौका मौका दिखाई दे रहा है कि चलिए केरल में हम ये बवाल करें, हिंदू मुस्लिम करें, हमास एंगल लाएं और कुछ ना कुछ उसका हमें ट्रैक्शन जो है वो 3 राज्यों में मिल जाए।
फायदा इन 5 राज्यों में मिलेगा जी।
सोच यही है इनकी।
सोच यही है। और इसके लिए जिस तरह का तंत्र है, मुझे लगता है कि अगर केरल सरकार ने तुरंत एक्शन नहीं लिया होता अभिसार, तुरंत उनका तंत्र एक्टिव नहीं हुआ होता, तो किसी भी तरह का बवाल कर सकते थे। और हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि केरल एक दूसरे ढंग की मिसाल भी देता है, जहां हिंदू मुस्लिम तनाव तमाम RSS के काम के बावजूद उस तरह का तनाव वहां पर नहीं हो पाया है।
जी।
और निश्चित तौर पर इसमें सरकार ने एक काम किया कि सच को सामने ला दिए। मेरा दूसरा मानना है, मुझे डर लगता है, मान लीजिए इस मामले में डोमिनिक नाम का व्यक्ति निकला, अगर क्रिमिनल किसी भी धर्म के हो सकते हैं, अगर इसका धर्म कुछ और होता तो क्या हम मान लेते कि पूरा समाज इसके लिए दोषी होता?
बिल्कुल। हाँ, नहीं, भारतीय जनता पार्टी और उनके प्रचार तंत्र की यही सोच है।
मतलब भारतीय जनता पार्टी तो उस पर
आपको याद होगा जब बालासोर में ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था, उस वक्त भी झूठ बोला गया था कि पास में एक मस्जिद, जबकि मस्जिद नहीं था, एक मंदिर ही था वहां पर।
यस,
मगर जो एक जिक्र यहां पर भाषा कर रही थी Urmilesh जी कि केरल जो है वो संघ और भाजपा की सोच के एकदम उलट है।
मंदिर था वहां पर।
केरल सेक्युलरिज्म की बात करता है, शिक्षा के लिहाज से ऊंचे पायदान पर है, लोग धर्म के बहकावे में आकर एक दूसरे से भिड़ते नहीं हैं, और ये जो सोच है वो भाजपा की पारंपरिक सोच के बिल्कुल उलट है।
देखिए, और बहुत वर्षों से केरल में ये अपने को दाखिल करने की कोशिश करा रहे हैं। एक बार सिर्फ एक एमएलए उनका जीता है, हमेशा हारते रहे हैं। कुछ इलाकों में तमाम तरह की हिंसक राजनीति भी ये करते रहे हैं कुछ एक जिलों में, लेकिन वहाँ की जनता ने हमेशा इनको रिजेक्ट किया है। और यही कारण है कि कुछ ऐसे प्रदेश जो दक्षिण के हैं अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए ये हर चंद कोशिश कर रहे हैं बहुत दिनों से। मैं केवल इस घटना पर बात नहीं कर रहा हूँ, इनके राजनीतिक सोच पर भी। जैसे तमिलनाडु में ये इस बार बुरी तरह फेल किए हैं। ये AIADMK जो जो रिमोट कंट्रोल से जिसको चला रहे थे, वो इनसे वो इनका साथ छोड़ दिया, अब बहुत क्षुब्ध हैं, अब का क्या क्या करें।
उन्होंने साथ छोड़
तो ये जो बम विस्फोट की घटना हुई केरल में, इसको इन्होंने ये समझा कि ये मौका है, चलो कूद पड़ो। आपको याद है सबरीमला मंदिर, उसमें भी क्या इन्होंने किया था, जो फैसला आया
और जैसे मैंने कहा Karnataka में Hijab वाला मुद्दा,
एग्जैक्टली, हर इस तरह के मसलों पर ये जिस तरह कूद पड़ते हैं, एक ही मकसद होता है, पोलराइज करो, कम्युनलाइज करो और सारे एटमॉस्फेयर को डेमोक्रेसी के खिलाफ खड़ा
ठीक है,
और बहुत
कर दो,
चलिए,
दुखद है कि एक दुर्घटना जो हुई है जहां पे भारतीय नागरिकों की जान गई है, उस पर भी आप हिंदू मुसलमान करने
ठीक
राजनीति कर।
ठीक है।
की साजिश कर रहे हैं। इससे बुरा कुछ और हो नहीं सकता।
और जैसा कि मोदी जी का वो मंत्र है ना, झूठ बोलो बार बार झूठ बोलो, वही सोच अमूमन राजनीति में लगातार दिखाई देती है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका Urmilesh और Bhasha। India की बात में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।